Recently आपने देखा होगा कि भारत के 0% chance है recession में जाने के आर्थिक मंदी में जाने के chances इंडिया के 0% है, शिलंका के 85% है और बाकी countries के भी बहुत जादा है यहाँ पर आप देख पाऊगे article है इंडिया has zero probability of slipping into a recession यह का है Bloomberg की एक study ने और Bloomberg में यहाँ पर दुनिया भग की countries की economy को evaluate किया है और यह का है कि हमारे हिसाब से आने वाले 12 महीनों में इन देशों के chances काफिए तक दिख रहे हैं कि इनकी economy मंदी में जा सकती है नमबर वान पर शिलंका है कोई यहाँ पर obviously आपको खास कोई predator होने की आप सकता नहीं है जो शिलंका की मज़े जानी है उसे आप कह सकते हैं बिल्कुल 85% chance है कि यह देश लंबी आर्थिक recession में चला जाएगा उसके बाद आप देखोगे New Zealand, South Korea, Japan, China भी हाँ आपको देखेंगे इंट्रस्टिंग बात देखिए चाइना और पाकिस्तान दोनों के 20% chance है आर्थिक मंदी बे जाने के इसको कहते हैं Real Iron Brothers इंडिया युएस की तरह नहीं जहाँ पर युएस के chances है 40% आर्थिक मंदी बे जाने के इंडिया के 0% chance है अच्छा आप यहाँ पर आप कहोगे इंडिया के 0% chance क्यों है यह तो बड़ा जीव है 1% ही दे रहते 0% कुछ जादा ही यह निया benefit of doubt डिटॉल की भी एड़ा आती है तो वहाँ पर भी कहते हैं 99% effective है तो देखिए मैं कहूंगा कि RBI ने जो measures यह हैं इंडिया के पास जो विदेशी मुद्रा भंडार बचा है उसके लावा आप अगर देखो तो इंडिया में inflation comparatively देखो बिलकुल मैं यह नहीं कहूंगा कि भारत में inflation नहीं है भारत में बिलकुल inflation आई है RBI उसको control करने की कोशिश कर रहा है मगर दुनिया के comparison में आप अगर देखो we are a lot better दूसरी बात यहाँ पर यह भी है कि सरकार का जो revenue है ना लगातार बढ़ता जा रहा है सरकार की tax collection लगातार बढ़ती जा दी है सरकार के पास आज कैसे में इतना पैसा है कि कल को अगर आर्थिक मंदी के संकेद भी आती है तो उससे निपटने के लिए इंडिया बहुत से steps उठा सकता है अब यहाँ पर आप कहोगे एक बात बताओ आर्थिक मंदी में एक country आ चुका है इसकी definition क्या है कौन decide करता है कोई formula होता है कि अब आपकी growth rate इतनी हो गई तो by default यह country आ चुका है recession में तो देखिए इसका कोई globally accepted formula आपको नहीं मिलेगा Recently White House ने भी इस पर एक blog post किया जिहां White House ने खोद इस पर एक blog post किया कि recession होती क्या है यह सारी चीज़े एकटा जब हो रही हो तब scientists कहते है कि अब लग रहा है कि आर्थेंग मंदी आ चुकी है economic activity बहुत अतक कम हो रही है अब यावर मुझको यह भी आड़ करना पड़ेगा सिंस मेरा काम है कि आपको हर तरफ से जो भी angle है सब कुछ बताओं कि आपर हो क्या रहा है White House ने जब खोदी यह blog post कर दिया कि जी recession का मतलब क्या है GDP number सोड़े से अले तरी के लिए दिखा दिये तो उसके बाद USA में आलोजना भी हुई Biden की कि White House ने तो definition जो है जो एक major broad definition है recession की यही change कर दियो और मैं इच्छी बाट कर सोच रहा था Russia ने Ukraine पे अटाक कर दिया China ताइवान पे अटाक करने की लगादा धंकिया दे रहा है लग रहा है कि कभी भी अटाक हो भी सकता है दुनिया भर में आर्थिक मंदी का खत्रा USA में recession का खत्रा job losses वगरा यह सब हो रहे है लोगों को डर था यह सब होगा अगर Trump power में आ जाएंगे जबकि उल्टा यहाँ पर हो रहा है Trump के जाने के बाद Biden जब से हाप आए है तो अब से यह सब problem सामने आ रही है बढ़ यहाँ आप आप कह सकते हैं कि oil के दाम crash कर जाएं कोईले के दाम crash कर जाएं और since India एक net importer है इन सब चीजों का तो थोड़ा बहुत हो सकता है कि इंडिया को benefit भी हो तो अब यहाँ पर आप कहोगे अब तो सर रुकानी जारा अब मैं comment करी देता हूं कि बस India is best हमने बस हमारी economy सबसे strongest है मगर मैं आप आपको कहूंगा रुको अभी नहीं मेरे शहेर अभी रुको एक problem यहाँ पर आ सकती है वो यह है कि अगर USA में recession आता है हमारे यह recession नहीं आता तब भी हमको जटका लगेगा क्योंकि याद रखिएगा economically हम USA पर USA के साथ जो trade होता है हमारा उसे आपको जटका लगेगा TCS, Infosys, HCL पर और इससे हो सकता है मैं कहूंगा again मैं यही कहूंगा कि अगर USA में recession आती है अभी भी वहाँ पर यह 38-40% probability की बात कर रहे हैं तो अगर माल लो recession अगर वहाँ पर officially आ गई तो उसका जटका लगेगा इन कंप्रियों पर और उसकी वज़े से हो सकता है कि एक बार को इंडियन स्टॉक मार्केट बुरी तरीके से गिर जाए इंडिया में job losses हो थोड़ा बहुत तो देखिए कस्ट हमको भी इसका होगा हम इससे बिलकुल भी आसानी है के बच जाएंगे तो यह भी एक news and development है इसमें भी काफी और development जाएंगी काफी इसमें और अपडेट जाएंगी तो मैं updated वीडियो इस पर लागा रहा हूँ